क्या आप भी अपने गूगल फोटोज एप्लीकेशन को आप hide करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि आप अपने मोबाइल में ही गूगल फोटोज़ एप्लीकेशन को कैसे hide कर सकते हैं, उसे कैसे छिपा सकते हैं, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन के? तो फिर आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। सो नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सो यहाँ देखिए, बेसिकली अपने मोबाइल पर हैं और यहाँ पर देखिए अपने मोबाइल में हम गूगल फोटोज़ एप्लीकेशन को यहाँ पर hide करने वाले हैं। इसके लिए देखिए यहाँ पर आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। बेसिकली इसे आप hide कैसे कर सकते हैं, चलिए ये देखिए हमारा गूगल फोटोज़ एप्लीकेशन है। इसके लिए आपको अपने मोबाइल में एक छोटी सी सेटिंग करनी होगी। इसके लिए देखिए आप अपने मोबाइल की सेटिंग पे आएंगे और ऊपर देखिए एक सर्च आइकन है, यहाँ पर आप लिखकर सर्च करेंगे ऐप लॉक, तो आपके सामने डायरेक्ट वो एप्लीकेशन आ जाएगा। वरना आप इस तरीके से नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो यहाँ पर देखिए एक प्राइवेसी नाम का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फोल्डर, वहाँ पर हम क्लिक करेंगे और फिर इसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो यहाँ देखिए एक ऑप्शन मिलेगा आपको ऐप लॉक का, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे या वहाँ से आप डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हैं ऐप लॉक लिखकर। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे सो देखिए ये आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ सेट पासवर्ड पर हम क्लिक करेंगे और हमें जो भी पासवर्ड रखना है वो हम यहाँ पर पासवर्ड बना लेंगे। आप यूज़ पर क्लिक करेंगे और उसी पासवर्ड को आप यहाँ पर दोबारा डालेंगे। और इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको यहाँ पर पूछ रहा है टीचर नेम, सिक्योरिटी क्वेश्चन, तो आप यहाँ पर कोई भी एक नेम डाल सकते हैं। चलिए यहाँ पर हम एक नेम डाल देते हैं। इसके बाद देखिए हम यहाँ पर डन पर क्लिक करते हैं, तो हम यहाँ पर डन पर क्लिक करेंगे और अभी देखिए हमारे सामने कुछ एप्लीकेशन ऑटोमेटिक यहाँ पर सेलेक्ट होकर आ जाएंगे और इनको हम यहाँ पर अनटिक कर देते हैं। तो चलिए हम इन्हें यहाँ पर अनटिक कर देते हैं और नीचे देखिए लॉक के ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे और जैसे देखिए लॉक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपने अभी भी जो लॉक बनाया है उसके साथ साथ आप अपना फिंगरप्रिंट लॉक या फिर अपना जो फेस लॉक लोग यूज़ कर रहे हैं उसे इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो हम इस्तेमाल करना चाहते हैं यूज़ पर क्लिक करेंगे। अगर नहीं करना चाहते तो हम कैंसिल पर क्लिक करेंगे। देखिए यूज़ के ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे और अभी देखिए यहाँ पर जितने भी एप्लीकेशन है हमारे, इन पर हम अपना यहाँ पर फिंगरप्रिंट लॉक जो है वो लगा सकते हैं और उन्हें hide भी कर सकते हैं। लेकिन बस हम यहाँ पर अपने गूगल फोटोज़ को ही hide करने वाले हैं। इसके लिए नीचे हम स्क्रॉल करते हुए आएंगे और यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पर नीचे आने के बाद हम गूगल फोटोज़ एप्लीकेशन ढूंढ लेते हैं। तो देखिए ये गूगल फोटोज़ है, इस पर हम क्लिक करेंगे और ये देखिए लिखा हुआ है ऐप लॉक, इसको हम यहाँ से इनेबल करेंगे। नीचे लिखा हुआ है hide फ्रॉम होम स्क्रीन, इसे इनेबल करेंगे यहाँ से। और यहाँ देखिए लिखा है सेट एक्सेस कोड, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको एक कोई कोड बना लेना है और बस आपको ध्यान रखना है कि शुरू में हैज और लास्ट में हैज होना चाहिए और बीच में कोई भी हम नंबर या गिनती रख सकते हैं। और डन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही डन पर क्लिक करेंगे लिखा है your access code, आपका ये कोड रहेगा, प्लीज़ don't not forget, मतलब ये कोड रहेगा। जैसे अपने डायलर में जाके आप ये कोड डालेंगे तो एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगा। चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम डन पर क्लिक करते हैं और इसे यहाँ से कट कर देते हैं। अब हम अपने डायलर को ओपन करेंगे और यहाँ पर हम देखिए जो कोड है वो यहाँ पर हम डाल देते हैं। तो देखिए हम कोड यहाँ पर डालेंगे और इसको क्लिक करने के बाद हम हैश पर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो अभी गूगल फोटोज़ एप्लीकेशन है वो यहाँ देखिए ओपन हो चुका है। चलिए हम इसे ओपन करके यहाँ से देख सकते हैं और ये हमारा एप्लीकेशन यहीं पर hide रहेगा। जब भी हम अगर इसे ओपन करना चाहते हैं तो यहीं पर हम कोड जाकर डालेंगे तो एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगा और उसे आप देखेंगे, यूज़ कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। करने के बाद आप बैक करके आ जाएंगे तो वो एप्लीकेशन वहीं पर hide रहेगा। उसे देखने के लिए, उसे ओपन करने के लिए आप अपने डायलर में ही वही कोड डालेंगे तो एप्लीकेशन आपके सामने आएगा, ऐसे hide रहेगा। सो इसी तरीके से आप बहुत ही आसान तरीके से आप भी अपने मोबाइल में एप्लीकेशन को hide कर सकते हैं एंड छिपा सकते हैं।
सो I hope आपको एक छोटा सा video था, video पसंद आया होगा। video पसंद आया तो video को आप लाइक कर दीजिएगा और आपको ये video कैसा लगा आप हमारे comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपका यहाँ तक video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।